नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूँ आदेशपुरी। हम लगातार आपको बता रहे हैं कि कैसे जो परीक्षाएँ होती हैं, भर्ती परीक्षाएँ होती हैं, प्रतियोगिता से संबंधित परीक्षाएँ होती है, उसमें कैसे बिहार के लोग जो हैं, बिहार के युवा जो हैं, उनमें गड़बड़ी करते हुए पकड़े जा रहे हैं। ये एक सीरीज चला हुआ है, ये एक फैशन बन चुका है जालसाजों का और ख़ासकर बिहार के रहने वाले जालसाजों का, जो बिहार को कलंकित कर रहा है। हमने आपको परसों बताया था कि आ, कैसे गुजरात में जूनियर क्लर्क की भर्ती हो रही थी, तो उसमें जब जांच की गई, पेपर लीक हुआ, जांच किया गया तो सात बिहारी समेत सोलह लोग गिरफ्तार हुए और मास्टरमाइंड जो था वो भी पटना का रहने वाला था। इसी तरह कल हमने आपको बताया था कि हिमाचल प्रदेश पुलिस भर्ती में गड़बड़ी को लेकर सीबीआई जांच वहां चल रही थी और उसको लेकर बिहार के छह जिलों में परसों छापे पड़े और बिहार से बहुत सारे अभियुक्त जो कि पेपर लीक में वहां या गड़बड़ी करने में संलिप्त हैं, उनके शक के आधार पर छापेमारी की गई। हालांकि अभी तक ये पता नहीं चल पाया है कितने लोग की गिरफ्तारी हुई है, लेकिन महत्वपूर्ण दस्तावेज मिले हैं। इसी तरह बता दें हम कि कुछ दिन पहले ही पूरे देश भर में जेईई मेन यानी कि आईआईटी कॉलेजों में एडमिशन के लिए एंट्रेंस टेस्ट चल रहा था और उसमें दो सॉल्वर पकड़े गए, सॉल्वर गैंग के पकड़े गए और आपको बता दें कि दोनों बिहार के ही हैं। तो बड़ा ही कलंकित करने वाला ये मामला है कि जो भी महत्वपूर्ण देश में परीक्षाएं हो रही हैं उसमें अगर कोई गड़बड़ी हो रहा है तो उसके तार बिहार से जुड़े हुए मिल रहे हैं। और इसके साथ साथ आपको बता दें कि बिहार में होने वाली परीक्षाओं में भी गड़बड़ी हो रही है और इसको लेकर छात्र हमेशा सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं, लेकिन सीबीआई जांच के हवाले यहाँ के परीक्षाओं को नहीं किया जा रहा है और यही कारण है कि छात्र सड़कों पर अब आ रहे हैं। आपको बताते हैं जेईई मेन से संबंधित जो घटना हुई है उसको लेकर बता दें आपको कि जेईई मेन की परीक्षा में सॉल्वर गैंग के दो सदस्य पकड़े गए हैं। दोनों की गिरफ्तारी गोपालगंज के नगर थाने के कॉलेज रोड स्थित कंप्यूटर संस्थान परीक्षा केंद्र से मंगलवार को हुई थी, जिन्हें बुधवार को जेल भेज दिया गया। गिरफ्तार किया गया रवि मिश्रा जहानाबाद का और मनोज कुमार पटना का निवासी है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए के द्वारा संचालित JEE-MAIN-2023 के सेशन वन की परीक्षा के छठे दिन इनकी गिरफ्तारी हुई। बेगूसराय जिला के माताजी ज्वेलर्स सोनारपट्टी निवासी ऋषभ राज और पटना बेली रोड के निवासी आर्यन आर्या के बदले ये फर्जी परीक्षार्थी परीक्षा दे रहे थे। केंद्राधीक्षक ने शक के आधार पर दोनों से पूछताछ की तो फर्जी अभ्यर्थी गिरफ्त में आ गए। केंद्राधीक्षक ने तत्काल इसकी सूचना पुलिस को दी। इसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों को दबोच लिया। जेल भेजे जाने के पहले इनकी पूछताछ भी की गई है।
तो सॉल्वर गैंग, पेपर लीक कराने वाले, आ, ये जो हैं ये बिहार में काफ़ी ये संगठित आरोप अपराध का रूप ले चुका है। यूपी में पुलिस की परीक्षा हो, टीचर की परीक्षा हो या अन्य परीक्षा हो और उसमें गड़बड़ी होती है तो उसके तार बिहार से जुड़े मिलते हैं। नीट की परीक्षा हो तो उसके तार बिहार से जुड़े मिलते हैं। पिछले साल भी आईआईटी की परीक्षा में गड़बड़ी हुई थी तो उसको लेकर बिहार में छापे पड़े थे। फिर से गुजरात में परीक्षा हो, हिमाचल प्रदेश में परीक्षा हो, कहीं भी परीक्षा हो, अगर गड़बड़ी होती है तो उसके तार बिहार से जुड़े हुए मिलते हैं। ये बड़ा ही अफसोसजनक मामला है। ये आपको बता दें कि सॉल्वर गैंग इतना एक्टिव है कि बिहार में सिपाही की परीक्षा में सैकड़ों छात्र ऐसे पकड़े गए जो कि खुद पीटी परीक्षा में नहीं बैठे थे, सॉल्वर गैंग को बैठाए थे और जब फिजिकल परीक्षा शुरू हुई तो खुद देने पहुंचे थे। आपको बता दें कि एक डेढ़ साल पहले हुए ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी सिपाही भर्ती परीक्षा में लगभग साढ़े छः सौ ऐसे ही कैंडिडेट पकड़े गए थे जो कि पीटी खुद नहीं गए थे, सॉल्वर गैंग को बैठाए थे और इसके बदले दो लाख से लेकर दस लाख तक भुगतान किया गया था। और सबसे बड़ी बात बता दें कि सॉल्वर गैंग केवल लड़कों में ही नहीं है, लड़कियों में भी है, जो कि लड़कियां जो हैं वो किसी दूसरे के बदले परीक्षा देने जाती है। ऐसा मामला नीट के एग्जाम में हुआ था जब पटना की एक लड़की बनारस में पकड़ी गई थी किसी दूसरे के बदले एग्जाम देते हुए। तो ऐसा ही मामला जो है बिहार पुलिस की बहालियों में भी देखने को मिलता है। तो मैं हमेशा से बात करता हूं, शुरू से बात करता हूं, अगर इस कलंक को बिहार को मिटाना है तो बिहार पुलिस, बिहार सरकार को एक ऑपरेशन लॉन्च करना होगा और ये ऑपरेशन इतना मारक होना चाहिए कि जो भी परीक्षा में गड़बड़ी करने के बारे में सोचते हैं उनकी रातों की नींद उड़ जाए। लेकिन दुर्भाग्य, दुर्भाग्य ये देखिए बिहार में कि जो भी लोग पकड़े जाते हैं बस उनको पकड़ के जेल भेज दिया जाता है, लेकिन उसके बाद मामले की जांच नहीं की जाती है कि आखिर कौन लोग हैं जो कि सॉल्वर गैंग के मेंबर बने, कौन लोग हैं जो परीक्षा में बैठे और इन सब का मास्टरमाइंड कौन है। जांच होता भी है तो आधा अधूरा होकर रह जाता है। और यही कारण है कि बिहार के छात्रों का अब यहाँ की संस्थाओं से मोह भंग होना शुरू हो गया है और वो अब किसी भी परीक्षा पर आसानी से विश्वास नहीं करते कि ये परीक्षा ईमानदारी से हो रही है। तो दुर्भाग्य है और सरकार के हाथों में ही है विश्वास बहाली करना और ज़रूरत है, मैं लगातार दो तीन सालों से कह रहा हूँ कि एक टीम बनाने की, एक ऑपरेशन करने की जो कि इन जालसाजों की कमर तोड़ सके। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।